Vande Mataram to all of you and have a nice day. आपका आपके channel English study with R N में स्वागत है। बच्चों, आपको पता है कि हम पढ़ा रहे हैं Voice, और Voice के बहुत सारे पार्ट, चार पांच पार्ट जो है अफर्मेटिव, निगेटिव, इन सबके हम प्रस्तुत कर चुके हैं। INTERROGATIVE और इंट्रोगेटिव का भी दे चुके हैं, बट INTERROGATIVE इतना छोटा नहीं है। INTERROGATIVE छोटा नहीं। INTERROGATIVE में आप जानते हैं कि INTERROGATIVE जो सेंटेंस होता है वह सेंटेंस दो प्रकार से बनता है, आपको बता चुके हैं, पर यहाँ पर थोड़ा सा, थोड़ा सा आपको टच करते हुए चल रहे हैं। सपोज that आपका INTERROGATIVE सेंटेंस हो गया, INTERROGATIVE हुआ, तो इसके यदि हम चार्ट बनाएं तो दो प्रकार से हमारे बन जाते हैं। एक होता है वाई एन ओ, यानी कि यस नो, इसको वाई एन क्वेश्चन कहते हैं, क्वेश्चन कहते हैं, और दूसरे को WH क्वेश्चन कहते हैं, दूसरे को WH वर्ड या WH क्वेश्चन बोलते हैं, क्वेश्चन। ठीक, तो इसका तो हम पढ़ चुके हैं, इस चीज का हम पैसिव पढ़ चुके हैं। इसमें दो प्रकार होते हैं, INTERROGATIVE और इंट्रोगेटिव। तो दोनों चीज हम इसको पढ़ चुके हैं। इसको जानने के लिए आप हमारे लास्ट वीडियो जरूर देखिएगा, जब देखेंगे तभी तो समझ में आएगा, देखेंगे नहीं तो समझ में आएगा नहीं कि कौन-कौन सा कॉन्सेप्ट हमने क्लियर किया है। तो अब आज हमको पढ़ना है WH क्वेश्चन को। WH क्वेश्चन को पढ़ना है कि WH words, WH interrogative sentence क्या होते हैं। तो कई बार बता चुकी हूँ, सेंटेंस पढ़ाया था मैं, मैंने, तब भी मैंने यही बताया था कि ऐसे सेंटेंसेस जिनका प्रारंभ WH वर्ड्स से किया जाता है और इनका आंसर हमें पूरे सेंटेंस में प्राप्त होता है। तो एक बार हम आपको और बता दें कि ये WH वर्ड्स हैं क्या। WH वर्ड्स एक बार और बता रहे हैं तो ध्यान से देखेंगे आप। तो WH वर्ड्स है हमारा when, why, where, how, who, whom, which, how many, how many, etc. Means जितने भी इनसे सेंटेंसेस बनने वाले हैं वो सारे के सारे चीज। तो आज हमको क्या करना है, हमें पढ़ना है इनकी पैसिव कैसे बनाई जाती है। जिन सेंटेंसेस में, यानी कि जो सेंटेंसेस WH वर्ड से प्रारंभ होते हैं, इनकी पैसिव बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, कैसे रूल लगाने होते, कौन सा ट्रिक अपनाना होता है, इस चीज़ की जानकारी आप देखेंगे इस वीडियो में। इसलिए आप अंत तक जरूर देखिएगा। यदि नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और हम कहते हैं मत करिए सब्सक्राइब, आप कम से कम वीडियो को आप अंत तक देखिए तो सामने वाला आपको क्या बताना चाह रहा है, क्या समझाना चाह रहा है, उस चीज़ को जानने, जानने का प्रयास तो करें। नहीं इच्छा पड़ती तो मत करिए सब्सक्राइब, कम से कम देखने का प्रयास करिए कि हाँ वास्तव में सब्सक्राइब करने लायक है या नहीं है। तो हम तो पढ़ाएंगे ही, हम तो पढ़ाएंगे ही। तो ये चल रहे हैं हम पढ़ाने, ये हम इसका आज हम passive voice बनाएंगे और पढ़ेंगे, खुद भी पढ़ाएंगे सबको, तो आप देखते रहिएगा और देखेंगे ज़रूर, ठीक। तो अब हम इसका आंसर, अ, इसका पैसिव कैसे बनता वो बताते हैं। तो चलते हैं एक कदम आगे। तो चलिए आपके सामने एक स्ट्रक्चर लेके आए हैं। किसका स्ट्रक्चर लेके आए हैं? INTERROGATIVE WORDS का। INTERROGATIVE WORDS अभी अभी बताया, वो समझ में आ गया होगा आपको। उसका हम एक स्ट्रक्चर लेके आए हैं, ऐसा स्ट्रक्चर दे रहे हैं, ऐसा ट्रिक दे रहे हैं कि आप कई दिनों से Voice पढ़ रहे हैं, कई दिनों से Voice पढ़ रहे हैं, तो आपको तो ये पता हो गया कि किस टेंस में कौन सा ऑक्सिलरी वर्ब्स पैसिव में लगता है। आपका ऑक्सिलरी वर्ब्स कहीं नहीं चेंज होने वाला है, ऑक्सिलरी वर्ब्स वही रहेगा, <clears throat> सिर्फ आपके चेंज होते हैं तो सेंटेंसेस चेंज होते हैं, सेंटेंसेस में किस तरह से हम लिखे जाते हैं वो चेंज होते हैं, और आपका ये चीज़ यहाँ से ये पोर्शन कहीं भी चेंज नहीं होने वाला है। तो ये जानने के लिए आप पीछे देखेंगे तभी समझ में आएगा। वही वही चीज़, वही वही चीज़ हम बार बार बताएंगे, वही चीज़ बार बार बताएंगे, फालतू में वीडियो लंबा होता चला जाएगा और मतलब कुछ निकलने वाला नहीं है। तो आपके सामने जो ट्रिक लेके आएंगे वो देखेंगे आप। सबसे पहले हम WH WORDS अप्लाई करेंगे। जो भी सेंटेंस में हमारा क्वेश्चन वर्ड्स लगा होगा, जो भी क्वेश्चन वर्ड्स लगा होगा, सबसे पहले वो यहाँ पे किसके लिए ये स्ट्रक्चर हमारा बना है, ये स्ट्रक्चर हमारा पैसिव के लिए बना है। ये भी ध्यान देंगे कि ये स्ट्रक्चर जो बना है हमारा, ये passive voice के लिए, पैसिव चेंज करने के लिए बनाया गया है। तो सबसे पहले WH WORDS लगाएंगे। अब जो टेंस, जैसा टेंस होगा, जो टेंस होगा, टेंस और सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पे हम ऑक्सिलरी वर्ब्स लगाएंगे। टेंस और सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग ही ऑक्सिलरी वर्ब्स का यूज करेंगे। फिर सेम जैसा करते आ रहे हैं वही रूल, वही ढर्रा अपनाते जाएंगे कि object to subject, main verb का थर्ड फॉर्म, फिर बाय लगाएंगे। और ये, ये चीज़ आपको कहीं भी चेंज नहीं होती है। सिर्फ कहीं भी आप एक चीज़ माइंड में बैठा लीजिए कि पैसिव सिंपल सेंटेंसेस का हम बना रहे हैं, सिंपल, उनके लिए सिर्फ आपको ऑक्सिलरी वर्ब्स चेंज होना होता है। तो सेंटेंस देख लेंगे। आप सेंटेंस की पहचान कैसे करनी है। Why does she teach the children, why does she teach the children, किस टेंस का है ये, किस टेंस का है? तो यदि हमारे दिमाग में आया किस टेंस का है, ये किस टेंस का है, ये हो गया हमारा प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस। तो प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस में हमने एक चार्ट बताया है कि कौन सा ऑक्सिलरी वर्ब्स लगता है, उसमें लगता है ऑक्सिलरी वर्ब्स हमारा क्या लग जाता है पैसिव के लिए, is R M, is R M. इस डज से हमने पहचान करी कि इंडिफिनिट का है, और इसकी पैसिव बनाने के लिए हम इज आर एम का यूज करेंगे। तो according this structure we use Here Y, Y अपने स्थान पे ही रहेगा, वाई आर, फिर वही चीज हमने उठाया, the children taught by her, taught by her. ये आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट सेंटेंस लेके चलते हैं, नेक्स्ट हमारा कैसा है उसको देखेंगे। अब ये बताएं, अ, ये भी पहचान करेंगे कि कौन से टेंस का है। Where did they buy books, where did they buy books. अब ये किस टेंस का है, ये किस टेंस का है? यदि टेंस आप पढ़े होंगे तो अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा कि ये टेंस हमारा है पास्ट, पास्ट इंडिफिनिट टेंस का। और पास्ट इंडिफिनिट टेंस में हमने क्या चार्ट बना के दिया है, कौन सा ऑक्सिलरी वर्ब्स लगना है, वाज वर, वाज वर। तो जैसा कि डब्ल्यू एच वर्ड्स है हमारा, डब्ल्यू एच वर्ड्स अपने स्थान पे ही रहेगा, उसको इधर से उधर नहीं करना है। बाकी सेम रूल जैसा बताते आए हैं, जैसा कि ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट, सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट, वर्ब का थर्ड फॉर्म, ये सब अप्लाई करना, तो ये सारी चीज़ लगाया जाना है। बट टेंस की पहचान होनी चाहिए, तभी हम ये सब कुछ कर पाने में सक्षम हो पाएंगे। तो हमने यहाँ पे लिखा, लिखा वर, वेयर, वर, ये प्लूरल फॉर्म में है, बुक्स प्लूरल फॉर्म में है, इसलिए where were the books bought by they का देम। इसी तरह से सभी सेंटेंसेस आपके दो आ गए हैं यहाँ पे, इसी प्रकार से दो आ गए हैं। अब थोड़ा सा एक ट्रिक और बता देते हैं कि आपको कहाँ पर क्या चेंज कर देना है। अभी जस्ट और जस्ट अभी बाय स्ट्रक्चर हम अभी यहाँ पे चेंज करके बता देंगे। ये चीज़ तो आपको पहले से बन रही है, आप जान रहे हो, आप रट गए होंगे, पाँच छः वीडियो बना डाले हैं हम, तो वो आपको रट गया होगा, समझ गए होंगे। तो देख लीजिएगा, यदि कोई भी पार्ट आप पढ़ रहे हैं तो वो तभी समझ में आएगा जब आप शुरुआत, इसकी स्टार्टिंग, इसकी बिगनिंग देखेंगे कि कहाँ से इसकी स्टार्ट की गई है। तो हम चलते हैं अब आगे, देख लीजिए। हाँ, तो बच्चों हम आपके सामने इसको थोड़ा सा और इजी कर दिए हैं। ये चीज़ एक बार हम अफर्मेटिव का दे चुके हैं इस तरह का, लेकिन यहाँ पे एक हमें बहुत सा इजी वे ला दिए हैं आपको, किसके लिए, आपको INTERROGATIVE WH words के लिए। तो क्या चेंज करना है वो चीज़ देखना है। एक बार आप देख लेंगे, हमको चेंज करना है आपका ऑक्सिलरी वर्ब्स। ऑक्सिलरी वर्ब्स सभी में चेंज करना है। ये भी डायग्राम जो चल रहा है उसको देखते जाएंगे। एक बार, एक बार अच्छे से मन लगाकर यदि आप देख लेंगे तो कोई प्रॉब्लम कहीं नहीं आने वाली है। तो आपको बत-, पता है एट टेंस की ही पैसिव चेंज होती है, तो INTERROGATIVE भी जाहिर सी बात है उन्हीं की होगी, उन्हीं की होगी। और एक एक्सेप्शन है, वो चीज़ हम बता देंगे कि जो चार टेंसेस निकाल दिए गए हैं उनकी पैसिव कैसे बनाई जाती है, वो भी हम फिर लास्ट में, लास्ट तक में उसको भी बता देंगे।
तो सबसे पहले प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस में क्या चेंज हो रहा है, स्ट्रक्चर आपका यही है, सिर्फ चेंज आपका यहाँ करना है। तो यहाँ पे चेंज करने के लिए पूरा का चीज हम ब-, पहला तो बना दिए हैं आपके लिए, पहला देख लेंगे कि W H is R M, is R M लग जाएगा, फिर वही पूरा का पूरा जो रूल चल रहा है वही चलना है। नीचे हम आएँगे प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस में, डब्ल्यू एच अपने स्थान पर, W H words, W H means W H words, जो भी डब्ल्यू एच वर्ड्स उसमें क्वेश्चन वर्ड्स लगा होगा वो चीज होता है। तो W H is R M plus subject अब इसमें बीच में आ जाएगा, इज आर एम और बीइंग के बीच में सब्जेक्ट आ जाएगा, ये थोड़ा सा यहाँ बैठाने की जरूरत है। नेक्स्ट इसी तरह से है आपका present perfect tense. Present perfect tense में हैव हैज के साथ डब्ल्यू एच अपने स्थान पे रहेगा और इसके स्थान पे क्या आ जाएगा आपका सब्जेक्ट, यानी हैव और बीन के बीच में सब्जेक्ट। बाकी ये जो हमने एज एन कर दिया है, ये डैश डैश किया है, तो आपका ये ऊपर का ही आना है, तो समझ जाएँगे आप। नेक्स्ट है past indefinite tense. Past indefinite tense में आप जानते हैं कि इसकी पैसिव में वॉज वर लगती है, अफर्मेटिव में हमने बताया है, और सब्जेक्ट आ जाना है, इसमें कोई ज़्यादा कुछ गुण नहीं लगाना है। नेक्स्ट हमारा पास्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस में, पास्ट, अ, कॉन्टिन्यूअस टेंस की पैसिव में आप जानते हैं कि वॉज वर प्लस बीइंग लगता है, वॉज वर प्लस बीइंग लगता है, पर कहाँ लगता है, पर लगता कहाँ है, लगता है यानी कि बीइंग और वर के बीच में सब्जेक्ट आ जाता है, बीच और वर के बीच में सब्जेक्ट आ जाता है। यानी कि जो हम अभी सिंपल वाला वाई एन का जो INTERROGATIVE बताए हैं हम, तो सिर्फ है डब्ल्यू एच को हटा दो तो सेम सेम था, डब्ल्यू एच को आप हटा दो तो सेम सेम था, डब्ल्यू एच में डब्ल्यू एच को लगा दो तो डबल INTERROGATIVE बन गया, डबल INTERROGATIVE डब्ल्यू एच क्वेश्चन बन गया। तो थोड़ा सा दिमाग लगाने की जरूरत होती, बहुत ज़्यादा नहीं। तो आगे चलते हैं, तो ये समझ में आ गया आपको क्या चेंज करना है। ये आप पॉज करके बढ़िया पेन कॉपी में लिख लीजिए, आप ही के काम में आने वाला है, तो इसको देख लीजिएगा। नेक्स्ट है हमारा past perfect tense, very easy, सब हर एक, हर एक टेंसेस में, हर एक Voice में हमने बताया है कि इसमें कुछ ज़्यादा चेंज नहीं करना होता, सब कुछ इसी में पका पकाया माल मिल जाता है। तो डब्ल्यू एच के साथ में ओनली हैड बीन लगता है, इसलिए हैड और बीन के बीच में सब्जेक्ट आना है। पूरा का पूरा रूल आपको एक ही जैसे दिख जाएगा, एक जैसा। यदि एक कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया तो कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। इस चीज़ को नोट करके रख लीजिए आप। नेक्स्ट चलते हैं हम फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस में। आप भी जानते हैं कि शैल बी और विल बी का यूज किया जाता है, पर कहाँ पर, पर कहाँ पर, तो सेंटेंस के पहले डब्ल्यू एच, सेंटेंस के पहले डब्ल्यू एच वो तो लगना है, ऑलरेडी लगा हुआ है। फिर हम शैल और विल लगाएँगे और बी, बी ई, बी ई के बीच में विल और यानी इनके बीच में सब्जेक्ट अप्लाई करेंगे, ठीक।
इसी तरह से हमारा है past perfect tense. Past perfect tense is the last tense of the passive voice, sorry future perfect tense. Future perfect tense, future perfect tense is the last tense of the passive voice, यानी कि passive voice बनाने का जो रूल है हमारा फ्यूचर परफेक्ट टेंस में समाप्त हो जाता है। इसके दो टेंस हम निकाल देते हैं कि उसकी पैसिव नहीं बनाई जाती मॉडर्न इंग्लिश में, मॉडर्न इंग्लिश में नहीं बनाई जाती है, क्योंकि अपन मॉडर्न जमाने में जी रहे हैं तो उसी के अकॉर्डिंग चलेंगे, उसी के अकॉर्डिंग चलेंगे। तो चलना क्या हमारा फ्यूचर परफेक्ट टेंस में, फ्यूचर परफेक्ट टेंस में WH को यथावत रहने देंगे, अपने स्थान पे रहने देंगे, कोई चेंजिंग नहीं करना है। शैल बिल और हैव बीन को थोड़ा सा दूर भगा देंगे, हैव बीन, और इनके बीच में क्या लगा देंगे, सब्जेक्ट लगा देंगे। अब करना क्या है आपको, अब आपको करना क्या है, अकॉर्डिंग दिस डायग्राम आपको सेंटेंसेस लेना है, सभी टेंसेस के जो आठ एट प्रकार के टेंसेस का INTERROGATIVE WH सेंटेंस ले करके इसी के अकॉर्डिंग आपको पैसिव चेंज करना है, ये स्वयं प्रैक्टिस करना है। You know practice makes perfect. तो जब आप बार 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 प्रैक्टिस करते रहेंगे तो आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। इसलिए ये डायग्राम हम आपके सामने पेश किए हैं। एक एक चीज का, इसका भी एग्जाम्पल दें, इसका भी दें, इसका भी दें, तो फालतू में वीडियो लंबा हो जाना है, आना सार वही है। तो समझना आपको सिर्फ इतना है। यदि आपने इतना समझ लिया है तो इसकी पैसिव आपको बहुत सरल तरीके से बन जानी है। अब WH वर्ड्स में एक होता है who, which, by whom, इनका यूज अब हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे कि इनके यूज के लिए क्या किया जाना है। कंफ्यूजन वाले वर्ड्स ये होते हैं, who, which, by whom, इनके, इनका प्रयोग कैसे किया जाता है, तो इनको हम नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर बताएंगे। तो आप देखिएगा ज़रूर, नेक्स्ट हमारा आने वाला है, उसको ज़रूर देखिएगा। तो ये यहाँ पर तक आप यदि बने हैं और बने रहे हैं तो आपको बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह बने रहिए आप वीडियो से, पूरा का पूरा देखिए, अंत तक जरूर देखा करिए, कुछ न कुछ नया परफेक्ट मिलता ही रहेगा। Thanks for watching again.